नमस्कार मित्रों, हमारे चैनल CIVILPOINT में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, आज हम लोग SEPTIC TANK का डिज़ाइन करना सीखेंगे बिल्कुल ही नए तरीके से, जो ट्रेडिशनल तरीके से बिल्कुल ही अलग है। Design of septic tank as per IS 2470, इसका क्या है नॉर्म्स, ये देखिए आपको स्क्रीन पर आ रहा होगा और उसी को देखते हुए डिज़ाइन हम लोगों को करना है। देखिए यही आ रहा होगा स्क्रीन पर आपको। ये है IS 2470 clause 3.4.2.1 और पेज नंबर 9 है। क्या है? The surface area of the tank required will be 0.92 metre square for every 10 litre per minute of peak flow rate at a temperature 25 degree. इसी को आधार बना के हम लोगों को SEPTIC TANK का डिजाइन करना है। तो देखिए सरफेस एरिया जो है 0.92 मीटर स्क्वायर हो जाएगा every 10 litre per minute of peak discharge. ये डिस्चार्ज के आधार पर है। तो हम लोगों को 20 यूजर के लिए 20 यूजर के लिए डिजाइन करना है। तो क्या है, 0.92 metre square for 10 litre per minute, ये हो गया। तो ये डिस्चार्ज पर आधारित है। तो देखिए आपको आ रहा होगा स्क्रीन पर डिस्चार्ज कितना जो है 20 यूजर्स के लिए हो जाएगा। बस ये देखिए यही आ रहा होगा आपको। देखिए इसमें क्या है, as per IS code 2470 table number 2 page number 8, estimated peak discharge for small tanks up to 20 users. 20 users के लिए कैसे हम लोग निकालते हैं। तो देखिए नंबर ऑफ यूजर्स है, नंबर ऑफ फिक्सचर यूनिट यानी कि 5 यूजर पर एक फिक्सचर यूनिट है, 10 पर 2, 15 पर 3 और 20 पर 4। और यहाँ देखिए एक ये सेम हो गया, लेकिन यहाँ भी सेम है, लेकिन यहाँ 3 के बदले 2 हो गया। क्यों? क्योंकि ये जो है probable of the fixture unit discharging simultaneously, लगातार जो डिस्चार्जिंग होगा वो इसका 70% लेते हैं और उसको राउंड कर देते हैं। तो 20 यूजर्स के लिए 4 हो गया, लेकिन 4 का 70% जो है 2.8 होगा, जो राउंड होके 3 हो गया। तो 1 के लिए 9 है, 2 के लिए 18 है। ये क्या है, probable peak discharge litre per LPM, मतलब लीटर पर मिनट। एक के, के लिए 9 है, 9 लीटर पर मिनट। 2 के लिए 18 है, यानी कि 18 लीटर पर मिनट। 2 के लिए फिर 18 है तो 18 लीटर पर मिनट। और 3 के लिए क्या है, 27 है, यानी कि 27 लीटर पर मिनट। तो हमको 20 यूजर्स के लिए निकालना है, तो कितना हो जाएगा, 27 litre per minute. Surface area for 10 litre per minute के लिए कितना हो जाता है, 0.92 मीटर स्क्वायर, जो कि इसका नॉर्म्स है। तो हमारा आ गया है कितना, 27 लीटर पर मिनट। तो एक के लिए कितना होगा, 0.92 metre square by 10 litre per minute. और हमारा आ गया 20 यूजर्स के लिए कितना आ गया है पीक डिस्चार्ज, 27 लीटर पर मिनट। तो seven twenty seven litre per minute के लिए कितना हो जाएगा, 0.92 metre square by 10 litre per minute into 27 litre per minute. तो ये litre per minute litre per minute cancel हो जाएगा और इसको आप कैलकुलेट करेंगे, ये आपका आ जाएगा 2.484 मीटर स्क्वायर, यानी कि 20 यूजर्स के लिए जो आपका सरफेस एरिया हो गया, सरफेस एरिया 2.484 मीटर स्क्वायर हो गया। अब हम लोगों को क्या करना है कि डेप्थ को एज्यूम कर लेना है, एज्यूम कर लेना हमको depth, assume depth of water is equal to 1.5 metre. तो एरिया हम लोगों का कितना आया था, एरिया हम लोगों का आया था 2.484 मीटर स्क्वायर। तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वॉल्यूम और कैपेसिटी ऑफ टैंक, टैंक या SEPTIC TANK जो कहिए, क्या हो जाएगा, two point four eight four, four eight four into one point five, ये आपका हो जाएगा 3.726 मीटर क्यूब। ये हो गया नंबर 1। अब इसी से हमारा काम तो नहीं चलेगा, ये तो सिर्फ हो गया जनरल जो कैपेसिटी है वो, लेकिन हम लोगों को जो है उसी जो आप पहले देखे थे, फिर देखिए फिर आ रहा है स्क्रीन पर आ रहा होगा, ये है क्लॉज नंबर 3.4.3.2। ये कहता है the capacity required for sludge digestion is 0.033 M cube per capita at 25 degree C, यानी कि एक व्यक्ति के लिए जो है जो स्लज जो बैठेगा नीचे SEPTIC TANK के नीचे, उसका क्वांटिटी 0.033 एम क्यू है फॉर 1 ईयर। तो स्लज का डाइजेशन कितना हो जाएगा, sludge digestion equal to 0.33 M Q per capita, capita का मतलब per user, per capita per year, एक ईयर के लिए हो गया इतना। पर कैपिटा मतलब एक व्यक्ति के लिए, एक यूजर के लिए। तो फॉर 20 यूजर कितना होगा, for 20 users equal to 20 into zero point zero, ये पॉइंट जीरो है, point zero three three M Q, तो ये हो जाएगा आपका zero point six six M Q. ये कितने के लिए हो गया, 1 ईयर के लिए। लेकिन हमको कम से कम डिजाइन करना है 2 ईयर के लिए। 2 ईयर के लिए अगर डिजाइन करना है तो क्या होगा, zero point six six M Q into two कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा 1.32 एम क्यू। इसको रखिए 2, यानी कि डेप्थ ऑफ वाटर जो है हमारा लीटर पर मिनट डिस्चार्ज के हिसाब से ये इक्वेशन 1 में आया 3.726 एम क्यू, और स्लज जो डिपोजिशन होगा पर यूजर के हिसाब से वो 20 यूजर के लिए वो आया 1.32 एम क्यू। तो मतलब जो हमारा नेट कैपेसिटी जो होगा, नेट कैपेसिटी ऑफ टैंक का मतलब SEPTIC TANK, SEPTIC TANK जो है वो हो जाएगा 1 प्लस 2, दोनों का एडिशन हो जाएगा, तो उसका कितना हो जाएगा 3.726 एम क्यू और प्लस 1.32 एम क्यू। इसको जब आप ऐड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 5.046, 5.046 एम क्यू। और हमने एज्यूम पहले किया था डेप्थ, कितना किया था, assumed depth of water is equal to 1.5 metre था, तो अब एक्चुअल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, surface area is equal to 5.046 M Q divided by 1.5 metre, ये आपका हो जाएगा three point three six four, three six four metre square. ये एक्चुअल एरिया हो गया। अब जो है हम लोगों को इसका लेंथ और ब्रेड्थ निकालना होगा। SEPTIC TANK का एरिया अब एक्चुअल निकल गया या नेट एरिया निकल गया, अब इसका हमको लेंथ और ब्रेड्थ निकालना होगा। ये देखिए, L into B equal to three point three six four metre square. तो एल को ले लीजिए टू पॉइंट फाइव बी, तो अब क्या हो जाएगा, L into B equal to three point three six four metre square. तो एल के जगह क्या पुट कर देंगे हम लोग, two point five B, two point five B into B equal to three point three six four metre square. अब आगे इसका जरूरत नहीं है। तो two point five B square equal to three point three six four metre square, B square equal to three point three six four metre square by two point five. इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा one point three four five six metre square. और बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, one point three four five six metre square equal to one point one six metre, जिसको आप राउंड में वन पॉइंट टू जीरो मीटर ले, ले सकते हैं। तो बी हमारा निकल गया वन पॉइंट टू जीरो मीटर, तो एल कितना हो जाएगा two point five into one point two zero metre equal to three metre, और डेप्थ हम लोगों का था वन पॉइंट फाइव जीरो मीटर। लेकिन इसमें हमको फ्री बोर्ड जोड़ देना है। फ्री बोर्ड हमारा होना चाहिए कम से कम जीरो पॉइंट थ्री जीरो मीटर। तो बस हमारा जो है SEPTIC TANK का design as per I S चौबीस सौ सत्तर क्लॉज नंबर three point four point two point one के हिसाब से हमारा हो गया। अब देखिए इसका जो है ड्राइंग देख लीजिए, एट ए ग्लांस आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ड्राइंग देख लीजिए, तीन मीटर जो है हमारा लेंथ हो गया, वन पॉइंट टू मीटर जो है हमारा ब्रेड्थ हो गया, और डेप्थ जो है वन पॉइंट फाइव मीटर हो गया यहाँ वाटर का डेप्थ, और फ्री बोर्ड हमने कहा था point three zero metre, point three zero metre ये फ्री बोर्ड हम लोगों का हो गया। और जो कंस्ट्रक्शन है उसके लिए आई बटन में लिंक आ रहा है, तो आप वहाँ कंस्ट्रक्शन भी SEPTIC TANK का देख सकते हैं और उसका क्या फंक्शन है वो भी देख सकते हैं। तो बस यही था ये Video. ये Video अगर आपको पसंद आता है तो Video को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट Video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thank you.